दोस्तों इंटरनेट सेंसेशन प्रिया प्रकाश वार्यर आजकल अपनी अपकमिंग फिल्म औरू अदार लव को लेकर काफी सुरुक्यों में हैं बता दें कि पिछले साल वैलेंटाइन डे के मौके पर प्रिया का विंक वीडियो तेजी से वाइरल हुआ था इस वीडियो के बारे में बात करते वे हाल ही में प्रिया ने कहा उस समय में अपने घर में कैद हो गई थी मुझे घर से बाहर जाने की इजाज़त नहीं थी क्योंकि मेरे मम्मी पापा काफी परेशान हो जाते थे कई बार तो मीडिया के लोग मेरे घर के बाहर आकर दर्वाजा खटखटाने लगते थे मेरी हालत तो ऐसी थी कि कालिज से आने के बाद मुझे कालिज ड्रेस में ही इंटर्वियू देना पड़ता था लोग मेरे घर के दरवाजे पर आकर पूचते थे कि क्या ये घर प्रिया प्रकाश का है क्या हम उनसे मिल सकते हैं या क्या हम उन्हें देख सकते हैं मेरे मम्मी पापा इससे परिशान होकर ये बोलने लगे कि प्रिया घर पर नहीं है प्रिया ने आगे कहा हम सभी मिलकर उसे संभालने की कोशिश कर रहे हैं क्योंकि वो सबकुछ मेरे और मेरे परिवार के लिए बिलकुल नया था प्रिया प्रकाश से आगे सवाल किया गया कि वो विंक गर्ल के टैग को किस तरह हैंडल करती हैं तो उन्होंने कहा विंक गर्ल के टैग ने मुझे मशूर होने में और अपनी पहचान बनाने में काफी मदद की पर मैं एक दिन इस टैग से आजाद होना चाहूंगी शुरुआत में तो मुझे यकीन ही नहीं हो रहा था कि ऐसा कुछ हुआ है मैं इसे इंज्योई करने की कोशिश कर रही हूँ